एक से बढ़कर एक खाद्य पदार्थ हैं जो अपने आकार, औषधीय गुण और स्वाद के कारण हर किसी के मन को लुभाने का काम करते हैं। आज हम बात करेंगे मखाने की लावा की, जो एक तरह से कहा जाए तो किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है। औषधीय गुणों से भरपूर इस लावे का आयुर्वेद में विस्तृत वर्णन किया गया है। अनेक बीमारियों को शरीर से पल भर में छुटकारा दिलाने में यह लावा कामयाब सिद्ध हो सकता है। यह बलदायक के रूप में जाना जाता है। यह शरीर को बल देने के साथ कई रोगों में बेहद लाभकारी और गुणकारी है। आइए जानते हैं इसको लेकर एक्सपर्ट क्या बता रहे हैं।
मैं डॉक्टर प्रियंका सिंह हूँ। मैं राजकीय आयुर्वेद चिकित्सालय नगर बलिया में चिकित्सा अधिकारी के पद पर कार्यरत हूँ। मखाना तो लोग व्रत में बहुत प्रयोग करते हैं, वैसे भी लोग खाते हैं। वैसे इसका जो गुण है वो बहुत अच्छा है, आयुर्वेद में अच्छा वर्णन भी किया गया है मखाने का। अगर किसी को बहुत ज़्यादा दुर्बलता रहती हो, कमजोरी लगती हो, तो इसके उसको भून के इसका चूर्ण बना के दूध में बॉईल करके लें। सेम अगर किसी मेल जो पेशेंट है उसको इनफर्टिलिटी है, लॉस ऑफ लिबिडो है, कोई दुर्बलता महसूस करता है, वो इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, तो उन सब में भी वो मखाने का प्रयोग कर सकता है दूध के साथ। जिन महिलाओं का तुरंत तुरंत डिलीवरी हुई हो तो वो भी इसका प्रयोग करें, बहुत बलदायक होता है। अगर किसी को जॉइंट पेन रहता हो तो वो भी मखाने का प्रयोग करें। दूसरी चीज क्या है, इसकी पत्ती को पीस कर गर्म करके उसका लेप भी लगाया जा सकता है जहाँ पे दर्द है वहां पर। अगर किसी को नींद की प्रॉब्लम है तो वो भी इसको दूध के, इसके चूर्ण को दूध के साथ प्रयोग करें, इंसोम्निया में अच्छा लाभ बताया गया है। अगर किसी को पैरों में जलन होती है, जो गर्मियों में पैरों में जलन होती है, उसमें इसका बहुत लाभ बताया गया है। इसको भी दूध में उबाल के पीने से जो पैरों में जलन होती है वो चला जाता है। साइड इफेक्ट सही है कि किसी किसी को बहुत ज्यादा गैस और कॉन्स्टिपेशन होने लगता है तो वो उसका कम मात्रा में प्रयोग करें और डॉक्टर के परामर्श से प्रयोग करें।
local18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।